स्वागत है आपका अपना प्यारा सा यूट्यूब चैनल TANWEER SIR पर। आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मेरे प्रिय साथियों, आज मैं आप लोगों को एक बात बताऊं कि मैं बहुत खुश हूं, क्योंकि आज मेरा यूट्यूब पर जो फैमिली है वो एक हज़ार से भी ज़्यादा का फैमिली मेंबर मेरा बन गया। मतलब वन के से ज़्यादा फैमिली मेरा यूट्यूब पर हो गया। और ये सब हुआ है आप लोगों के सपोर्ट की वजह से, आप लोगों के प्यार की वजह से। आप लोग ऐसे ही मुझे प्यार देते रहें, सपोर्ट करते रहें। और हमारे बहुत सारे ऐसे शिक्षक साथी हैं जो सपोर्ट कर रहे हैं, ऐसे ही प्यार देते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। और बहुत सारे ऐसे हमारे दोस्त हैं जो शिक्षक बनने वाले हैं, तो कृपया करके आप सभी मुझे सपोर्ट कीजिए। कोशिश करिए कि हमारा टीम जो है, फैमिली जो है, मोटिवेशनल फैमिली जो है यूट्यूब पर हमारा एक लाख से ऊपर का हो जाए। बस आप लोगों का ऐसे ही सपोर्ट मिलता रहे और प्यार मिलता रहे तो बहुत जल्द हो जाएगा। उससे दूर भले हैं लेकिन आप लोगों का सपोर्ट मिलेगा ऐसे ही तो वो भी बहुत पास हो जाएगा, जल्द पूरा हो जाएगा। बहुत बहुत आप लोगों का शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। इसके लिए मैं आप लोगों का दिल से शुक्रिया करता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद फिर से करता हूँ। ऐसे ही मुझे प्यार देते रहिए। आज हम लोग सेट थ्री पढ़ने वाले हैं भाई। आज हम लोग सेट थ्री पढ़ने वाले हैं। वस्तुनिष्ठ प्रश्न ही है, ऑब्जेक्टिव प्रश्न ही है और ईवीएस का ही है, लेकिन इसमें भी हम लोग कुल तीस प्रश्न पढ़ने वाले हैं। और ये भी तीस प्रश्न का जितना भी है, तीस का तीस प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसलिए चलिए हम देखते हैं भाई, शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन क्या कहता है कि बिहार में पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए कितनी सीटें आरक्षित है। क्या कहता है? बिहार में पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए कितनी सीटें आरक्षित है। ऑप्शन नंबर ए दिया है पचास परसेंट, बी दिया है पच्चीस परसेंट, सी दिया है तैंतीस परसेंट और डी दिया है कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा पचास परसेंट। कितना है भाई? पचास परसेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अब, क्वेश्चन नंबर दो। दो नंबर क्वेश्चन कहता है कि सूचना के अधिकार, सूचना का अधिकार यानी कि आप इंग्लिश में उसको जानते होंगे आरटीआई। क्या? RTI, right to information. सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत किस राज्य से हुई? ऑप्शन ए दिया है राजस्थान, बी दिया है दिल्ली, सी दिया है तमिलनाडु और डी में है बिहार। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। क्या है भाई? ऑप्शन नंबर ए Is the right answer Rajasthan. सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत राजस्थान से हुई। चलिए अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन। तीन नंबर क्वेश्चन कहता है, निम्न में से कौन एक बीमारू राज्य नहीं है? ऑप्शन नंबर ए दिया है बिहार, डी बी दिया है मध्य प्रदेश, सी दिया है उड़ीसा और डी दिया है कर्नाटक। तो इसका राइट आंसर है कर्नाटक। सही आंसर क्या होगा भाई? कर्नाटक। ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा कर्नाटक। कर्नाटक एक बीमारू राज्य नहीं है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number four. Four number question कहता है, वाणिज्य, वाणिज्यिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? वाणिज्यिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? ऑप्शन ए दिया है उन्नीस सौ छियासठ, बी दिया है उन्नीस सौ उनहत्तर, सी दिया है उन्नीस सौ अस्सी और डी है उन्नीस सौ पचहत्तर। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ उनहत्तर। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ उनहत्तर। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five. Five number question कहता है, बाढ़ के समय हमें निम्नलिखित में से किस स्थान पर जाना चाहिए? क्या क्वेश्चन कहता है? बाढ़ के समय हमें निम्नलिखित स्थान में से किस स्थान पर जाना चाहिए? ऑप्शन नंबर ए देखते हैं, कहता है ऑप्शन नंबर ए ऊंची भूमि वाले स्थान पर, बी कहता है गांव के बाहर, सी कहता है जहां है उसी स्थान पर और डी कहता है खेतों में। तो भाई सबको पता है कि बाढ़ के समय हमें ऊंची भूमि वाले स्थान पर जाना चाहिए, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Option number A इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए, ऊंची भूमि वाले स्थान पर बाढ़ के समय में हमको जाना चाहिए। चलिए अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number six. Six number question कहता है, निम्नलिखित में से किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? निम्नलिखित में से किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए दिया है गंगा, बी में है गंडक, सी में है कोसी और डी में है पुनपुन। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा। Option number C is the right answer, Kosi. Kosi नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number seven. Seven number question कहता है, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? क्या है क्वेश्चन? कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन नंबर ए दिया है इंग्लैंड, बी दिया है जर्मनी, सी में है इटली और डी में है रूस। तो कार्ल मार्क्स का जन्म जर्मनी में हुआ था, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा option number B Germany. Option number B is the right answer, Germany. Karl Marx का जन्म जर्मनी में हुआ था। चलिए अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ। आठ नंबर क्वेश्चन कहता है, वियतनाम में टोकिन फ्री स्कूल, वियतनाम में टोकिन फ्री स्कूल की स्थापना कब हुई थी? वियतनाम में टोकिन फ्री स्कूल की स्थापना कब हुई थी? तो ऑप्शन ए दिया है 1907, बी में है 1917 और सी में है 1910 और डी में है 1920। तो वियतनाम में टोकिन फ्री स्कूल की स्थापना 1907 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था भाई? 1907 ईस्वी में हुआ था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सही आंसर हो जाएगा। 1907 ईस्वी में टोकिन फ्री स्कूल की स्थापना हुई थी। चलिए अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ। नौ नंबर क्वेश्चन कहता है, चेका का गठन खाली स्थान ने किया था। मतलब चेका का गठन किसने किया था? ऑप्शन नंबर ए दिया है लेनिन, बी में है मार्क्स, सी में है रूसो और डी में है प्लेटो। तो इसका सही आंसर होगा लेनिन। क्या होगा भाई? लेनिन इसका सही आंसर हो जाएगा। Option number A is the right answer. Cheka का गठन लेनिन ने किया था। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दस। दस नंबर क्वेश्चन कहता है, खेड़ा सत्याग्रह किस वर्ष में शुरू हुआ था? खेड़ा सत्याग्रह खाली स्थान वर्ष में शुरू हुआ, मतलब कौन से वर्ष में शुरू हुआ? ऑप्शन नंबर ए दिया है 1917, बी है 1918 और सी है 1920, डी में है 1942। तो इसका राइट आंसर होगा option number B. Option number B is the right answer. Option number B सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी 1918। खेड़ा सत्याग्रह 1918 वर्ष में शुरू हुआ। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ग्यारह नंबर क्वेश्चन कहता है, किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है? क्या कह रहा है? किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है? ऑप्शन नंबर ए दिया है असम, बी में है राजस्थान और सी में है बिहार और डी में है तमिलनाडु। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। Option number A is the right answer. Option number A सही आंसर हो जाएगा कि असम राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है। चलिए अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह। बारह नंबर क्वेश्चन कहता है, संसाधन खाली स्थान प्रदत्त उपहार है। संसाधन यानी हमारे लिए जो भी संसाधन है उपलब्ध है वो किसके द्वारा उपहार में दिया गया है? तो ऑप्शन नंबर ए दिया है कृत्रिम प्रदत्त उपहार, बी है मानव निर्मित, सी है प्रकृति, डी है कोई नहीं। तो भाई ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। Option number C is the right answer. संसाधन प्रकृति प्रदत्त उपहार है। हमारे लिए जो भी संसाधन उपलब्ध हैं वो प्रकृति के द्वारा, नेचर के द्वारा उपलब्ध कराया गया है, कुदरत के द्वारा हम लोगों को उपलब्ध कराया गया है, इसलिए वह कुदरत के द्वारा दिया गया, प्रकृति के द्वारा दिया गया उपहार है। चलिए अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह। तेरह नंबर क्वेश्चन कहता है उड़ीसा में चावल एक खाली स्थान फसल है। आखिर क्या फसल है भाई? उड़ीसा में चावल एक कैसा फसल है? ऑप्शन नंबर ए दिया है व्यापारिक फसल, व्यापारिक फसल, बी में है नकदी फसल, सी में है प्रमुख और डी में है सभी। तो इसका सही आंसर होगा option number C. Option number C is the right answer, प्रमुख। उड़ीसा में चावल एक प्रमुख फसल है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या कहता है क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह नंबर क्वेश्चन कहता है निम्न में किसे विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त है? निम्न में किसे विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त है? ऑप्शन नंबर ए दिया है बिहार, भाई बिहार को नहीं है, विशेष राज्य दर्जा नहीं मिला है। बी में है उत्तर प्रदेश, तो उत्तर प्रदेश को भी विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला है। ऑप्शन नंबर सी दिया है जम्मू कश्मीर, तो जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा मिला हुआ है, जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा मिला हुआ है, इसलिए इसका सी राइट आंसर हो जाएगा, सही आंसर होगा। गुजरात यह भी नहीं होगा, इसको भी नहीं मिला है। चलिए अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह नंबर क्वेश्चन कहता है किस देश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है? क्या कह रहा है? किस देश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है? ऑप्शन नंबर ए दिया है पाकिस्तान, पाकिस्तान में बहुदलीय व्यवस्था है। ऑप्शन नंबर डी बी दिया है भारत, भारत में भी बहुदलीय व्यवस्था है। सी दिया है बांग्लादेश और डी दिया है ब्रिटेन, तो ब्रिटेन में भी बहुदलीय व्यवस्था है, लेकिन सी यानी कि बांग्लादेश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है। कहाँ पे नहीं है? बांग्लादेश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह। सोलह नंबर क्वेश्चन कहता है भारत की वित्तीय राजधानी किस शहर में को कहा जाता है? भारत की वित्तीय राजधानी किस शहर को कहा जाता है? यानी आर्थिक जिसको बोलते हैं, आर्थिक वाला राजधानी, जहां से अर्थव्यवस्था सही होता है, है ना। तो ऑप्शन नंबर ए है दिल्ली, बी है मुंबई, सी है पटना और डी है बंगलोर। तो इसका राइट आंसर है option number B, option number B Mumbai. Option number B is the right answer कि भारत की वित्तीय राजधानी मुंबई शहर को कहा गया है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह। सत्रह नंबर क्वेश्चन कहता है किस क्षेत्र को तृतीयक क्षेत्र कहा जाता है? क्या कह रहा है? किस क्षेत्र को तृतीयक क्षेत्र कहा जाता है? तृतीयक का मतलब होता है तीसरा। ऑप्शन नंबर ए दिया है सेवा, ऑप्शन नंबर बी दिया है औद्योगिक, ऑप्शन नंबर सी है कृषि और ऑप्शन नंबर डी है कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर ए is the right answer हो जाएगा इसका कि सेवा क्षेत्र को तृतीयक क्षेत्र कहा जाता है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह। अठारह नंबर क्वेश्चन कहता है, मलबे में दबे हुए लोगों का पता लगाने के लिए किस यंत्र की मदद ली जाती है? चार गो ऑप्शन जो दिया है, कह रहा है इनमें से मलबे में दबे हुए लोगों को पता लगाने के लिए किसकी मतलब किस यंत्र का मदद लिया जाता है। ऑप्शन नंबर ए दिया है दूरबीन, बी दिया है इंफ्रारेड कैमरा, सी दिया है हेलीकॉप्टर, डी दिया है कोई नहीं। भाई दूरबीन का नहीं यूज किया जा सकता है, हेलीकॉप्टर का भी नहीं किया जा सकता है, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा option number B infrared camera. Option number B is the right answer, infrared camera. मलबे में दबे हुए लोगों का पता लगाने के लिए इंफ्रारेड कैमरा की मदद ली जाती है। चलिए अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस। उन्नीस नंबर क्वेश्चन कहता है अंकोर वाट का मंदिर कहाँ स्थित है? क्या कहता है? अंकोर वाट का मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर ए दिया है वियतनाम, और बी दिया है कंबोडिया, और सी में है लाओस, और डी में दिया है थाईलैंड। तो इसका राइट आंसर है option number B. Option number B is the right answer, Cambodia. Option number B इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा कंबोडिया। अंकोर वाट का मंदिर कहाँ स्थित है? तो अंकोर वाट का मंदिर कंबोडिया में स्थित है। चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस। बीस नंबर क्वेश्चन कहता है सन 1870 में फ्रांस और पर्सा के बीच युद्ध कहाँ हुआ था? कह रहा है सन 1870 में फ्रांस और पर्सा के बीच युद्ध कहाँ पे हुआ था? ऑप्शन नंबर ए दिया है सेडॉन, बी में है सेडेवा, सी में है साइडाइन और डी में है फ्रैंकफर्ट। तो इसका राइट आंसर है option number A. Right answer क्या है भाई? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है सेडॉन। सन 1870 में फ्रांस और पर्सा के बीच युद्ध जो हुआ था वह सेडॉन में हुआ था। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 21। 21 नंबर क्वेश्चन कहता है सन 1922 में, क्या सन 1922 में हिंदुस्तान टाइम्स का संपादन, क्या सन 1922 में हिंदुस्तान टाइम्स का संपादन खाली स्थान ने किया, मतलब किसने किया? ऑप्शन नंबर ए दिया है के एम पन्निकर, बी में है लॉर्ड डलहौजी, सी में है महात्मा गांधी और डी में है आर के महाजन। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। क्या होगा right answer? Option number A, is the right answer K M Panikkar, option number A. सन 1922 में हिंदुस्तान टाइम्स का संपादन के एम पन्निकर ने किया। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22। 22 नंबर क्वेश्चन कहता है लेनिन ने, किसने? लेनिन ने 1921 में खाली स्थान नीति की घोषणा की। लेनिन ने 1921 में किस नीति की घोषणा की? ऑप्शन नंबर ए है नई आर्थिक नीति, बी में है पुरानी आर्थिक नीति, सी में है मध्यम नीति और डी में है कोई नहीं। लेनिन ने 1921 में नई आर्थिक नीति की घोषणा की। किसकी? नई आर्थिक नीति की घोषणा की, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Right answer option number A होगा। लेनिन ने 1921 ईस्वी ईस्वी में नई आर्थिक नीति घोषणा की। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस। तेईस नंबर क्वेश्चन कहता है बिहार में रज्जू मार्ग कहाँ है? क्या कहता है? बिहार में रज्जू मार्ग कहाँ है? तो ऑप्शन ए दिया है पटना, बी में है बिहार शरीफ और सी में है राजगीर और डी में है बांका। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। Option number C is the right answer, C Rajgir. Bihar में रज्जू मार्ग कहाँ है? तो बिहार में रज्जू मार्ग राजगीर में है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस। चौबीस नंबर क्वेश्चन कहता है निम्न में से कौन उद्योग कृषि पर आधारित नहीं है? निम्न में से कौन उद्योग आधारित, उद्योग कृषि पर आधारित नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है सूती वस्त्र उद्योग, भाई ये भी है। सीमेंट उद्योग, भाई सीमेंट उद्योग नहीं है। सीधा सीधा यहाँ दिख रहा है कि सीमेंट उद्योग जो है नहीं है, क्योंकि यह कृषि से पूछ रहा है, कृषि पर आधारित पूछ रहा है, तो सीमेंट उद्योग नहीं है। यहाँ ध्यान दीजिए, ये नहीं है पूछ रहा है, इसलिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना होगा कि किसमें है पूछ रहा है, किसमें नहीं पूछ रहा है। यहाँ नहीं पूछ रहा है इसलिए नहीं है मैं सीमेंट उद्योग होगा, क्योंकि चीनी उद्योग भी कृषि पर आधारित है, जूट उद्योग भी कृषि पर आधारित है, जूट उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग, ये सभी कृषि पर आधारित जो है प्रश्न जो है वो आधारित है और सीमेंट उद्योग नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पच्चीस। पच्चीस नंबर क्वेश्चन कहता है मैग्नीज उत्पादन में भारत का विश्व में स्थान है। क्या कह रहा है? मैगजी मैग्नीज उत्पादन में भारत का विश्व में स्थान है। कौन सा स्थान है? तो ऑप्शन ए में है एक, बी में है पांचवा, सी में है छठा, डी में है आठवां। तो ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी छठा। मैग्नीज उत्पादन में भारत का विश्व में छठा स्थान है। Option number C is the right answer. चलिए अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छब्बीस। छब्बीस नंबर क्वेश्चन कहता है, संजय गांधी जैविक उद्यान खाली स्थान नगर में स्थापित है। मतलब संजय गांधी जैविक उद्यान किस नगर में स्थापित है? ऑप्शन नंबर ए दिया है पटना, बी में है बिहार शरीफ, सी में है राजगीर, डी में है बांका। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा Patna. Option number A is the right answer. Option number A Patna. Sanjay Gandhi जैविक उद्यान पटना नगर में स्थापित है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन कहता है, निम्न में से कौन भारतीय किसान यूनियन के नेता थे? निम्न में से कौन भारतीय किसान यूनियन के नेता थे? ऑप्शन नंबर ए है Morarji Desai, option number B है Jayaprakash Narayan, option number C है Mahendra Singh Tikait, option number D है चौधरी चरण सिंह। तो इसका राइट आंसर होगा option number C. Option number C is the right answer. Mahendra Singh Tikait Bharatiya Kisan union के नेता थे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन कहता है, लोकसभा में निर्वाचन हेतु कुल सीटों की संख्या है। लोकसभा में निर्वाचन हेतु कुल सीटों की संख्या कितनी है? ऑप्शन नंबर ए है 542, बी में है 544, सी में है 543, डी में है 545। तो इसका राइट आंसर होगा option number C. Option number C is the right answer, 543। Lok Sabha में निर्वाचन हेतु कुल सीटों की संख्या 543 है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर उनतीस। उनतीस नंबर क्वेश्चन कहता है, निम्न में से किस राज्य को पिछड़ा राज्य कहा जाता है? निम्न में से किस राज्य को पिछड़ा राज्य कहा जाता है? Option number A Punjab, B Kerala, C Bihar, D Delhi. तो भाई ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हम लोगों का ही राज्य है बिहार। बिहार राज्य को पिछड़ा राज्य कहा जाता है। Option number C is the right answer, Bihar. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तीस। तीस नंबर क्वेश्चन कहता है, उपभोक्ता द्वारा शिकायत करने के लिए आवेदन शुल्क कितना लगता है? क्या क्वेश्चन कहता है, उपभोक्ता द्वारा शिकायत करने के लिए आवेदन शुल्क कितना लगता है? चलिए इसका आंसर जानने से पहले मैं आप लोगों से एक चीज बताऊं जरा सब आप लोगों को कि हमारे जो भी नए दोस्त हैं, नए चैनल पे जो आए हैं नया नया, वो इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। लेकिन ख़ास करके सभी से एक मैं स्पेशल रिक्वेस्ट करूंगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद उसमें जो बेल आइकन का जो घंटी एगो दिखता है, उस घंटी पर जा करके क्लिक करके उसमें ऑल पर आप क्लिक कर दीजिए। उससे फ़ायदा ये होगा कि जब भी वीडियो अपलोड होगा उसका मैसेज, उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, जिसके वजह से आप किसी भी वीडियो को मिस नहीं करेंगे, जिसकी वजह से किसी भी आपसे कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगा और सारे के सारे वीडियो आप आराम से उसी वक्त देख पाएंगे या ध्यान में रहेगा कि हाँ वीडियो अपलोड हो चुका है। और नए हैं तो खुल दिल खोल करके सपोर्ट कीजिए भाई, जितना हो सके उतना सपोर्ट कीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो आखिरी में एक लाइक करके ज़रूर बताइएगा कमेंट में कि वीडियो कैसा लगा, क्वेश्चन कैसा रहता है मेरा, आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि सिलेक्टेड क्वेश्चन है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्वेश्चन कैसा लगता है आपको, इतना ज़रूर बताइएगा मेरे भाई। इसमें ऑप्शन ए दिया है पचास रुपया, बी दिया है दस रुपया और सी में है सत्तर रुपया और डी में है कोई नहीं। क्वेश्चन क्या कह रहा था, उपभोक्ता द्वारा शिकायत करने के लिए आवेदन शुल्क कितना लगता है? तीन में से कोई नहीं, उसके लिए कोई भी आवेदन शुल्क नहीं लगता है। Option number D is the right answer, इनमें से कोई नहीं। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।